मॉर्निंग स्टूडेंट, आज अपन बात करेंगे मीटर सेतु की। मीटर सेतु क्या है, इसके क्या एप्लीकेशन है और क्या इसका बनावट है, किस प्रकार से इसका प्रिंसिपल है, किस प्रिंसिपल पर यह है वर्क करता है और क्या क्या इसके एप्लीकेशन है, इन बातों पर अपन डिस्कस करेंगे। तो देखिए, जैसे नाम से ही पता चल रहा है मीटर सेतु, अर्थात यह कोई एक मीटर लंबा एक लकड़ी का फट्टा होता है, लकड़ी का तख्ता होता है और उस पर इसकी असेंबली है वह सारी कसी हुई होती है। सेतु शब्द इसलिए है यहाँ पर कि यह व्हीट स्टोन सेतु सिद्धांत पर कार्य करता है। तो based on a Wheatstone bridge principle, यह एक बहुत ही सुग्राही उपकरण है। सुग्राही मतलब इसकी सेंसिटिविटी अच्छी है, मतलब किसी भी वोल्ट मीटर से या फिर एमीटर से या ओम मीटर से अच्छे सुग्राहिता के साथ में मेजरमेंट ले सकता है। इसके द्वारा अपन अज्ञात प्रतिरोध का मान ज्ञात कर सकते हैं। तीसरा, इसमें समान व उच्च जो उच्च प्रतिरोधकता का व अल्प प्रतिरोध ताप गुणांक का एक एक मीटर लंबा मैंगनीन का या कॉन्स्टेंटन का बना हुआ तार अब वो कसा हुआ होता है। ये इसके बारे में बेसिक बातें। अब इसकी डिज़ाइन के बारे में बात करते हैं। मीटर सेतु है वो एक एक मीटर लकड़ी का एक तख्ता होता है, एक जैसे कि इसमें दे रखा है X U T U X W, तो ये अपना एक एक मीटर लकड़ी का तख्ता है। इसके ऊपर ये देखिए एक तार कसा हुआ है, ए ए सी एक तार है एक मीटर लंबा, और इस तार के जस्ट नीचे एक मीटर लंबा एक मीटर स्केल लगा होता है तार की लंबाई के सापेक्ष, और तीन इस पर कॉपर की पत्तियाँ जुड़ी हुई होती हैं, दो पत्तियाँ एल आकार की और एक सीधी, जिसमें एल आकार की पत्ती होती है और जो सीधी पत्ती उसके बीच में गैप दिया होता है, दोनों पत्तियों के बीच में गैप दिया होता है। अब यह इसकी सिंपल बनावट है। अब इस बनावट के साथ हम जब इसके कनेक्शन करते हैं तो क्या करते हैं, इसके द्वारा अपन किसी भी अज्ञात प्रतिरोध का मान ज्ञात कर सकते हैं। नॉर्मली अपन मल्टीमीटर का यूज़ करते हैं, लेकिन मल्टीमीटर से उस प्रतिरोध का जो मान है वह एकदम से करेक्ट रूप से ज्ञात नहीं कर सकते, उसमें कहीं ना कहीं त्रुटि रहती है। इससे उससे उच्च करेक्टनेस के साथ में, उच्च सुग्राहिता के साथ में, ज़्यादा सुग्राहिता के साथ में इसका मान ज्ञात किया जा सकता है। तो सबसे पहले ए और सी जो मैंगनीन का तार है उस पर अपन एक बैटरी जोड़ते हैं, एक साथ में रियोस्टेट जिसको अपन धारा मापी बोलते हैं, धारा सो धारा नियंत्रक बोलते हैं, रियोस्टेट जोड़ते हैं, कुंजी जोड़ते हैं और इसको इस प्रकार से चित्रानुसार कनेक्शन कर देते हैं। ए के साथ में बैटरी का प्लस, फिर माइनस, माइनस के साथ में आर एच, आर एच का दूसरा सिरा कुंजी और कुंजी का अगला सिरा तार के लास्ट सिरे से जोड़ देते हैं। अब ये जो तार ए सी है यह किनारों पर दो एल आकार की पत्तियों से जुड़ा हुआ होता है, तो एल आकार के दो पत्तियों से जुड़ा होता है चित्रानुसार। अब ये जो दो एल आकार की पत्तियां हैं यह सीधी पत्ती के साथ में गैप के साथ में जुड़ी हुई होती हैं आपस में, मतलब गैप रहता है इनके बीच में। तो पहले गैप में अपन जोड़ते हैं एक रेजिस्टेंस बॉक्स या प्रतिरोध बॉक्स जिसे अपन आर बी बोलते हैं, और दूसरे के साथ में जोड़ते हैं, दूसरे गैप पर जोड़ते हैं एक अज्ञात प्रतिरोध जिसे अपन ने यहाँ पर शंट बोला है। ओके, ठीक है। अब इसके द्वारा जो सीधी पत्ती है उसमें जो बीच वाला स्क्रू है, देखिए जो बीच वाला स्क्रू है, इस स्क्रू पर एक वायर के साथ में कनेक्ट करते हैं और गैल्वेनोमीटर जोड़ देते हैं। और गैल्वेनोमीटर का जो गैल्वेनोमीटर का जो दूसरा हिस्सा है उसके साथ में एक जोकी जोड़ते हैं, जो कि एक पेन जैसा होता है जिसके आगे एक मेटल का कनेक्टर होता है जिसे इस तार पर टच करवाते हैं। और जो मेटल का जो कनेक्टर होता है वह आगे से एक वेज आकार में होता है, शार्पली कटा होता है नाइफ की तरह, तो उससे इस तार को बारी बारी से टच करवाते हैं। अब देखिए ये अपन ने इसके कनेक्शन भी कर दिए हैं। अब इसकी कार्यप्रणाली, इस कार्यप्रणाली में करते क्या हैं कि रेजिस्टेंस बॉक्स में से कोई भी एक प्रतिरोध निकालते हैं और प्रतिरोध निकालने के बाद में कुंजी को ऑन करते हैं। कुंजी ऑन करने के बाद में परिपथ में धारा प्रवाहित होती है। तब ये जो जोकी है, इस जोकी से इस तार पर बारी बारी से टच करवाते हैं, कभी कभी यहाँ, कभी यहाँ, कभी यहाँ, कभी यहाँ, कभी यहाँ टच करवाते हैं। तो इसके लिए एक, एक सैद्धांतिक प्रिंसिपल काम में लेते हैं कि अपन तार को दो जगह पर नॉर्मली टच करवा के देखते हैं। जैसे मैंने सबसे पहले यहाँ पर टच करवाया, सपोज यहाँ पर, तो जहाँ पर पेन की नोक टिकी हुई है, टच करवाया, तब गैल्वेनोमीटर है उसका विक्षेप है वह लेफ्ट हैंड साइड की तरफ झुका हुआ है। फिर कहीं दूसरी जगह पर टच करवाते हैं जहाँ पर गैल्वेनोमीटर है उसका विक्षेप राइट हैंड साइड में आ गया। तो इससे अपन को पता चल जाएगा कि इस दोनों पॉइंट के बीच में कहीं एक पॉइंट है जहाँ पर टच करवाएंगे तो गैल्वेनोमीटर है उसमें जो विक्षेप है, धारा मापी है उसमें विक्षेप है वो शून्य हो जाएगा। तो अपन बारी बारी से फिर इन दोनों पॉइंट के बीच टच करवाते रहते हैं, टच करवाते हैं तो देखते हैं किसी एक बिंदु, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है बिंदु बी, बिंदु बी के ऊपर गैल्वेनोमीटर है उस पर ये विक्षेप है जीरो हो जाता है, अर्थात धारा नियंत्रक में कोई भी धारा मापी में कोई भी धारा प्रवाहित नहीं हो रही है, अर्थात संतुलन की स्थिति है। अर्थात व्हीट स्टोन ब्रिज है उसमें जो संतुलन की स्थिति बनती है तो उसमें आई जी जिसे अपन धारा मापी की धारा बोलते हैं वह जीरो हो गई है। तब क्या होता है, पी बटे क्यू बराबर आर बटे एस हो जाता है। ओके, अब देखिए इसमें चार प्रतिरोध कैसे बनेंगे। पहला प्रतिरोध बन बन गया है आर, जिसे आप रेजिस्टेंस बॉक्स बोलते हैं, एस एक शंट बन गया है। अब पी और क्यू प्रतिरोध कहाँ से आएंगे? पी और क्यू प्रतिरोध आएंगे इस मैंगनीन के या कॉन्स्टेंटन के तार से। जब किसी भी जो किसी से टच करवाते हैं तो ये तार को दो भागों में बांट देता है तार। तो यहाँ पर जब मैंने बिंदु बी पर टच करवाया जहाँ पर करंट जीरो है तो ये तार अब दो भागों में बट गया है। एक हिस्सा बन गया है ए से बी तक, दूसरा हिस्सा बन गया है बी से सी तक। तो ए से बी तक वाले हिस्से की लंबाई एल जहाँ पर अपन को मिली है संतुलन लंबाई जो मीटर स्केल पर नाप लेते हैं, और दूसरी वाला हिस्सा है वह है बी सी जो हो जाएगी सौ माइनस एल। सौ इसीलिए है कि एक मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिया है, तो एक लंबाई एल है तो दूसरी सौ माइनस एल हो गई है। अब देखिए तार का प्रतिरोध, ए बी तार का प्रतिरोध पी है, बी सी तार का प्रतिरोध क्यू है। इसका तार का प्रतिरोध अपन ने पी माना, इसका माना क्यू। और ये जो तार है इसकी जो प्रतिरोधकता है या इसका विशिष्ट प्रतिरोध है या एकांक लंबाई का प्रतिरोध है उसको अपन ने बोल दिया है सिग्मा। ओके, साथ में प्रतिरोध बॉक्स से प्रतिरोध निकाला हुआ है मान आर है और शंट प्रतिरोध एस है। अब तीन प्रतिरोध हैं इसमें पी क्यू आर, वो तो ज्ञात है अपन को पता है, और एस अज्ञात है, तो एस का मान ज्ञात करते हैं। तो जब कुंजी को तार पर, उस मैंगनीन के तार पर या कॉन्स्टेंटन के तार पर टच करवाते हैं तो वहाँ पर विक्षेप जीरो आता है, तो संतुलन की स्थिति बनती है। तो संतुलन की स्थिति बनती है तो पी बटे क्यू बराबर आर बटे एस बन जाता है। अर्थात अब तार की लंबाई ए बी, जहाँ पर संतुलन की स्थिति आई है, जो पी प्रतिरोध है उसके तार की लंबाई एल है, तार की लंबाई एल है तो बी सी तार की लंबाई सौ माइनस एल हो गई है। एकांक तार की प्रतिरोधकता वह सिग्मा हो गई, एकांक तार की प्रतिरोधकता सिग्मा है तो एल लंबाई के तार का प्रतिरोध कितना हो जाएगा, सिग्मा गुणा एल, और सौ माइनस एल लंबाई के तार का प्रतिरोध हो जाएगा सौ माइनस एल इंटू सिग्मा। तो इस प्रकार से P बराबर सिग्मा एल और Q बराबर सौ माइनस एल इंटू सिग्मा, ये आ गया। अब देखिए P बटे Q बराबर R बटे S, तो ये मान रख देंगे तो R और S के बराबर मान रखेंगे, तो R और S, सॉरी R और S का मान तो अपन R resistance box में से निकालेंगे और S है वो अज्ञात प्रतिरोध है, तो P बटे Q का मान रखेंगे, तो P का मान क्या हो गया सिग्मा L, Q का मान हो गया बट्टे में, तो सिग्मा सौ माइनस एल, सिग्मा से सिग्मा कैंसिल हो गया। तो देखिए P बटे Q बराबर R बटे S is equal to P बटे Q, sorry R बटे S बराबर L upon सौ माइनस एल। तो अपने पास में वैल्यू आ जाएगी S बराबर R hundred minus L divided by L, अर्थात S बराबर R hundred minus L minus one, L से एल कैंसिल होकर वन बचेगा। ओके, तो देखिए अज्ञात प्रतिरोध जो मान ज्ञात करते हैं, शंट प्रतिरोध जो मान ज्ञात करते हैं Meter Bridge में, वह किन दो बातों पर निर्भर करता है? वह एक तो संतुलन लंबाई एल पर निर्भर करता है और दूसरा रेजिस्टेंस बॉक्स से निकाले गए प्रतिरोध के मान पर निर्भर करता है। अब विभिन्न प्रकार के प्रतिरोध के मान अपन प्रतिरोध बॉक्स से निकालते रहते हैं, पाँच ओम, दस ओम, बीस ओम, पच्चीस ओम, पचास ओम, सौ ओम, अलग अलग हज़ार ओम, अलग अलग मान निकालते रहते हैं और उसके द्वारा अपन अलग अलग संतुलन लंबाई प्राप्त करते रहते हैं। तो इसमें आर का मान और एल का मान रख के अपन उस प्रतिरोध, अज्ञात प्रतिरोध का मान ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है, अब अपन बात करते हैं ईएमएफ की, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स या विद्युत वाहक बल। इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स या विद्युत वाहक बल है वह क्या होता है? कोई भी अपन सेल की बात करते हैं, बैटरी की बात करते हैं, तो उसमें केमिकल रिएक्शन होती है। तो केमिकल रिएक्शन होती है तो उसमें एनर्जी रिलीज होती है केमिकल रिएक्शन से, और वही एनर्जी वह आवेश प्रवाह को पुल करती है, धक्का देती है, उसको बल देती है, ताकि आवेश प्रवाह और धारा प्रवाहित हो सके। तो वह आवेश प्रवाह के लिए, प्रति एकांक आवेश प्रवाह के लिए वह आवश्यक जो ऊर्जा है, आवश्यक वह बल है, वह ही इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कहलाता है। ओके, तो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स प्रत्येक सेल का एक गुण होता है, उसकी प्रॉपर्टी, उसकी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, उसका तात्क्षणिक गुण है, तथा सेल की प्लेटों तथा विद्युत अपघट्य के नेचर पर निर्भर करती है कि सेल की प्लेट है वह किस प्रकार के मटेरियल की बनी हुई है और उस पर जो उसमें केमिकल रिएक्शन कराने के लिए जो केमिकल यूज किया गया, जो विद्युत अपघट्य जो उसका घोल यूज किया गया है, उसकी प्रकृति पर निर्भर करती है। लेकिन ईएमएफ है या इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स है, विद्युत वाहक बल है, प्लेटों के बीच की दूरी पर निर्भर नहीं करता और अपघट्य की मात्रा पर निर्भर नहीं करता है। तो अपन ईएमएफ को डिफाइन कर सकते हैं। परिपथ में आवेश प्रवाह के लिए सेल द्वारा प्रति एकांक आवेश दी जाने वाली ऊर्जा। तो कोई भी जब सेल है, जब वह किसी भी परिपथ में होता है, सर्किट में रहता है, वह ऑन कंडीशन में रहता है, क्लोज परिपथ में रहता है, तब किसी भी आवेश प्रवाह के लिए उस अपघट्य द्वारा दी जाने वाली ऊर्जा, प्रति एकांक आवेश दी जाने वाली ऊर्जा है, वह इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कहलाती है। अर्थात कैपिटल ई, कैपिटल ई का मतलब इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स है, वह डब्ल्यू बटे क्यू, यहाँ पर डब्ल्यू है ऊर्जा बटे आवेश, तो इसका मात्रा क्या हो गया, जूल प्रति कूलम, अर्थात इसको अपन वोल्ट के रूप में डिफाइन कर सकते हैं। तो विद्युत वाहक बल है उसको वोल्ट के रूप में डिफाइन कर सकते हैं। तो डब्ल्यू बराबर क्यू ई हो गया। ओके, तो अब देखिए, देखते हैं किसी भी सेल है, उस सेल के अंदर जो केमिकल रिएक्शन होती है तो उसमें जो धनावेश है, जो प्लस चार्ज जो धनावेश है, वो हमेशा नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की ओर प्रवाहित होता है। ओके, सेल के अंदर। और इसके लिए, इस पूरी प्रोसेस के लिए धनावेश है वो नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जा रहा है, ध्यान रखिएगा। जो तो कैसे होगा कि यहाँ पर कोई भी बैटरी है तो देखिए बैटरी के तो इलेक्ट्रॉन है, वह इलेक्ट्रॉन ऋणावेश है तो वह पॉजिटिव की तरफ जा रहा है, और जो धनावेश है वह नेगेटिव की तरफ जा रहा है। और इस पूरी प्रोसेस के लिए कौन जिम्मेदार होता है, इसके लिए होता है उसके अंदर उत्पन्न ईएमएफ, जो कि प्रति एकांक आवेश लगने वाली ऊर्जा है। ओके, तो देखिए इसके लिए अपन डायग्राम बनाते हैं। एक सिंपल सा डायग्राम बनाया है, इसमें एक रेजिस्टेंस और एक प्रतिरोध जोड़ा हुआ है, इसमें धारा प्रवाहित हो रही है। यदि बैटरी देखते हैं कि जो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स है कैपिटल ई है, उसकी दिशा है वह करंट की दिशा में होती है, क्योंकि आप देखते हैं इलेक्ट्रॉन की दिशा विपरीत दिशा में होती है। तो इलेक्ट्रॉन की दिशा विपरीत दिशा में है, अर्थात इलेक्ट्रॉन है वह प्लस से माइनस की ओर बहता है, तो धारा वह सॉरी इलेक्ट्रॉन प्लस की ओर बहता है तो धारा प्लस से माइनस की ओर बहती है, अर्थात जो विद्युत वाहक बल है वह भी माइनस से प्लस की ओर ही बह रहा है। देखिए माइनस से प्लस की ओर बह रहा है धारा के लिए, ठीक है। ओके बच्चा, तो अपन यहाँ पर बोल सकते हैं प्लस माइनस, धारा के साथ में इस पर पोटेंशियल ड्रॉप होता है, तो ये हो जाएगा प्लस माइनस, तो अपन कर सकते हैं ई बराबर I R, इस प्रकार से इसको लिखा जा सकता है। अब यदि बैटरी है उस पर कोई भी बाह्य प्रतिरोध एक्सटर्नल रेजिस्टेंस नहीं लगा हुआ है, तब बैटरी के टर्मिनल के बीच, जो बैटरी के दो सिरे हैं उनके बीच में उत्पन्न विद्युत क्षेत्र तथा आवेश को, उत्पन्न विद्युत क्षेत्र है उनके बीच में जाहिर सी बात है इलेक्ट्रिक फील्ड उत्पन्न होगा पोटेंशियल ड्रॉप के कारण से, तो जो चार्ज है उसको माइनस इलेक्ट्रॉन से, इलेक्ट्रोड से प्लस इलेक्ट्रोड तक ले जाने में किया गया कार्य विद्युत क्षेत्र, क्योंकि जो भी सेल है उस सेल के अंदर जो विद्युत क्षेत्र है ना स्मॉल ई, उसके द्वारा आवेश को माइनस इलेक्ट्रोड से प्लस इलेक्ट्रोड की तरफ ले जाने में किया गया कार्य कितना होगा, तो W बराबर Q small E, Q small E into D. अपन को पता है क्यू ई बराबर एफ, तो डब्ल्यू बराबर क्या हो गया एफ डॉट डी किया गया कार्य। तो यहाँ पर स्मॉल ई इंटू डी मिलके क्या बन गया कैपिटल वी, तो ये हो गया है विभवांतर।
तो किसी भी बैटरी के लिए उसकी टर्मिनल दूरी डी के लिए ई बराबर डब्ल्यू अपन क्यू होता है। तो ई बराबर, और यहाँ पर डब्ल्यू बराबर क्यू वी है। तो देखिए आप देख सकते हैं ई बराबर डब्ल्यू अपन क्यू और डब्ल्यू बराबर क्यू वी. तो डब्ल्यू बराबर क्यू वी रखेंगे तो क्यू वी बटे क्यू अर्थात ई बराबर वी. तो इसका मतलब ई ये क्या है, विद्युत क्षेत्र नहीं है, ई है विद्युत वाहक बल। विद्युत वाहक बल किसके बराबर आ गया, विभवांतर, सेल के जो दोनों टर्मिनल हैं उनके विभवांतर के बराबर होता है। जब ओपन टर्मिनल है, बैटरी है, जो सेल है वह ओपन सर्किट में यूज है, वहाँ पर कोई एक्सटर्नल रेजिस्टेंस नहीं लगाया गया है, तब उसके जो टर्मिनल हैं, दोनों सिरे हैं, उनके बीच का विभवांतर है वह विद्युत वाहक बल के बराबर होता है। और जब परिपथ में धारा सेल के भीतर जो परिपथ होता है उसमें सेल के भीतर जो धारा है प्लस से माइनस की ओर प्रवाहित होती है, तो सेल है वह हमेशा डिस्चार्ज हो रहा होता है। जब माइनस टर्मिनल से प्लस टर्मिनल की ओर धारा प्रवाहित होती है, इसका मतलब सेल डिस्चार्ज हो रहा है, और इसका मतलब हुआ जो ई एम एफ है वह प्लस डायरेक्शन में है। अब अभी आपने डायग्राम देखा था, उस डायरेक्शन वापस देखिए, जब धारा है वह माइनस से प्लस की ओर बह रही है, धारा माइनस से प्लस की ओर बह रही है, माइनस से प्लस की ओर बह रही है, इसका मतलब क्या होगा, सेल अब डिस्चार्ज हो रहा है। तो सेल डिस्चार्ज हो रहा है या निरावेशित हो रहा है, तब जो विद्युत वाहक बल है वह पॉजिटिव डायरेक्शन में होगा करंट के सापेक्ष। ओके, तो अब देख सकते हैं कि यहाँ पर देखिए, यहाँ माइनस से प्लस की ओर करंट बह रही है, तो दो बैटरी जुड़ी हुई है, माइनस प्लस माइनस प्लस, और करंट देखिए माइनस से प्लस की ओर बह रही है, तो दोनों जो के लिए जो विद्युत वाहक बल है ई वन और ई टू वो जुड़ जाएंगे। यहाँ पर करंट माइनस से प्लस की ओर बह रही है, लेकिन दो battery minus plus plus minus जुड़ी हुई हैं, तो देखिए माइनस प्लस, तो इसके लिए विद्युत वाहक बल पॉजिटिव हो जाएगा और प्लस माइनस के लिए विद्युत वाहक बल या इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स नेगेटिव हो जाएगा, तब ई बराबर E one minus E two हो जाएगा। लेकिन दो बैटरियाँ इस पर जुड़ी हुई हैं, माइनस प्लस प्लस माइनस, और करंट है वह माइनस से प्लस की ओर बह रही है, करंट माइनस से प्लस, अर्थात देखिए यहाँ पर जो करंट बह रही है वो लेफ्ट से राइट की तरफ बह रही है, और सेम कंडीशन अगर मैं राइट से लेफ्ट की तरफ कर दूं तो ई टू है यहाँ पर इस कंडीशन में ई टू प्लस हो जाएगा, क्योंकि देखिए माइनस से प्लस की ओर बहती धारा, माइनस से प्लस की ओर, तो ई टू प्लस हो जाएगा और ये ई वन माइनस। यहाँ पर देखेंगे माइनस से प्लस की ओर बहेगी तो ई वन प्लस है, ई टू माइनस है, तो दूसरी कंडीशन के अंदर ई बराबर E two minus E one और पहली कंडीशन में E one minus E two. ध्यान रखिए हमेशा जब करंट है वो माइनस से प्लस की ओर बहती है तो उसी के रेस्पेक्ट में विद्युत वाहक बल प्लस हो जाता है। अब किसी भी सेल के लिए अपन आंतरिक प्रतिरोध का मान ज्ञात करते हैं। अब आंतरिक प्रतिरोध का मतलब क्या होता है, कोई भी सेल होता है उसको जब अपन आ, किसी परिपथ में लगाते हैं तो परिपथ में लगाते हैं, तार से कनेक्शन करते हैं उसके दोनों टर्मिनल को, तो जब उनके बीच की दूरी डी है प्लेटों के बीच की, और एक प्लस टर्मिनल है एक माइनस टर्मिनल है, उसके बीच में कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है, तो आप देखते हैं जो बाहर की जो धारा है, जो लगाए गए कनेक्शन में जो बाहर की धारा है वह प्लस से माइनस की ओर बह रही है, लेकिन घोल के अंदर की जो धारा है अब केमिकल रिएक्शन में वह प्लस वह माइनस से प्लस की ओर बह रही है, अर्थात बाहर की धारा है वह आप अगर देखते हैं तो किस प्रकार से होती है, प्लस माइनस। तो इलेक्ट्रॉन आएंगे, क्या होगा, इलेक्ट्रॉन आएंगे प्लस की तरफ और करंट बहेगी विपरीत दिशा में, मतलब प्लस से माइनस की ओर धारा बहेगी। लेकिन केमिकल जो रिएक्शन हो रही है अंदर, उसमें जो करंट है वो माइनस से प्लस की ओर बह रही है, अर्थात बाहर वाली धारा के जस्ट विपरीत दिशा में बह रही है। तो बाहर वाली दिशा के जस्ट विपरीत दिशा में धारा बह रही है, इसका मतलब वह क्या करती है, सेल की जो बाहर वाली धारा है, जो बाहर कनेक्शन में बह रही है, उसके लिए एक अवरोधक पैदा करती है। और वह अवरोधक पैदा करती है, इसका मतलब जो केमिकल रिएक्शन हो रही है अंदर जो अपघटक में, और जो करंट है वो माइनस से प्लस की ओर बह रही है, तो वह एक अवरोधक पैदा कर देती है। और वही अवरोधक है वह सेल का आंतरिक प्रतिरोध या इंटरनल रेजिस्टेंस कहलाता है। अगर कोई आइडियल कंडीशन में सेल है, कोई आदर्श सेल बना हुआ है, तो उसके अंदर आंतरिक प्रतिरोध जीरो होता है, अर्थात तो उसमें केमिकल रिएक्शन या विद्युत अपघट्य के कारण से धारा बहती है माइनस से प्लस की ओर, वह नहीं बहती है। ओके, तो किसी भी सेल के बीच, कोई भी सेल है उसके के बीच प्रचालन विभवांतर को ही सेल का टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस कहते हैं। अर्थात जब कोई सेल है, अगर उसको अपन ऑपरेशन में लेके आते हैं, ऑपरेटिंग कंडीशन में लेके आते हैं, तो जो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस है दोनों सिरों के बीच में, वह प्रचालन विभवांतर होता है। अर्थात किसी भी सेल, किसी भी सेल युक्त विद्युत परिपथ में धारा प्रवाहित होती है तो सेल के दोनों सिरों के बीच में विभवांतर भी होता है और उस विभवांतर को ही अपन टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस कहते हैं। यदि सेल जिसका विद्युत वाहक बल कैपिटल ई है तथा आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are है, तो ऐसे सेल को जब किसी भी सर्किट में जोड़ते हैं, अपन परिपथ में लेके आते हैं, तो उसमें एक धारा आई प्रवाहित होती है और वह टी समय के लिए प्रवाहित हो रही है, सपोज कीजिए। तो इस टी समय के लिए धारा प्रवाहित हो रही है, इसका मतलब उसमें आवेश का प्रवाह हो रहा है। तो आवेश का प्रवाह हो रहा है, तो इस आवेश प्रवाह में सेल द्वारा किया गया कार्य कि ताकि आवेश का प्रवाह हो सके, तो डब्लू बराबर ई क्यू या क्यू ई। तो यहाँ पर देखिए ई है वो क्या है, ई यहाँ पर विद्युत वाहक बल है, वोल्ट है, तो इसको अपन क्यू ई है वो विद्युत वाहक बल है, एक्चुअल में वोल्ट वोल्टेज में विद्युत क्षेत्र नहीं है। तो यहाँ पर डब्लू बराबर ई I T हो गया। और जब सेल के ऊपर बाहर से कोई एक्सटर्नल प्रतिरोध लगाते हैं और उन दोनों सिरों पर विभवांतर कैपिटल वी बनता है, तो सेल में जो धारा ली जाती, सेल से जो धारा विभवांतर के लिए ली जाती है सेल बाह्य प्रतिरोध के लिए, तब उसमें किया गया कार्य एक्सटर्नल कार्य वी आई टी हो गया। ठीक है, तो सेल का आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are, cell के अंदर बहने वाली धारा का मान आई, तब सेल का जो घोल है उस घोल के कारण से जो आंतरिक प्रतिरोध के कारण से, सेल के घोल में आंतरिक प्रतिरोध के कारण से जो विद्युत अपघट्य के अंदर विद्युत अपचय होता है, पोटेंशियल ड्रॉप होता है, विद्युत हानि होती है, विभव हानि होती है, वह स्मॉल we बराबर I R हो जाता है। तब सेल के भीतर किया गया कार्य डब्ल्यू इंटरनल बराबर वी आई टी या I square R T, V बराबर I R है तो आई स्क्वायर आर टी हो जाता है, स्मॉल आर टी। ठीक है, तो सेल के लिए टोटल किया गया कार्य, सेल द्वारा टोटल किया गया कार्य, आंतरिक कार्य और बाह्य कार्य। तो डब्ल्यू, तो डब्ल्यू बराबर क्या है, अपन बोलते हैं कैपिटल ई आई टी। ध्यान रखिए ई यहाँ पर विद्युत क्षेत्र नहीं है, यहाँ पर इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स है जिसकी, जिसका मात्रक वोल्ट है। तो ई आई टी बराबर we external क्या है, V I T plus V internal क्या है, आई स्क्वायर आर टी। तो इस पूरी प्रोसेस में क्या हो जाएगा, ई बराबर V plus R T, V बराबर आर आई या I R. तो E बराबर V plus I R, तो V बराबर E माइनस I R, अर्थात सेल के दोनों सिरों के बीच में जो विभवांतर है वह विद्युत वाहक बल माइनस आंतरिक प्रतिरोध के कारण से जो विभव लॉस है या पोटेंशियल ड्रॉप है उसके घटाने के बाद में वैल्यू आती है उसके बराबर होता है, अर्थात V बराबर E माइनस I R. तो इससे अपन क्या कह सकते हैं, इस इक्वेशन अपन कह सकते हैं किसी भी सेल के जो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस है वह विद्युत वाहक बल से कम होता है जब सेल ऑपरेशन में है, किसी भी परिपथ में संचालन में है, इसका मतलब सेल डिस्चार्ज हो रहा है। और जब सेल से धारा ली जाती है, सेल से धारा ली जाती है मतलब सेल है वह ऑपरेशन में है तो सेल से धारा ली जाती है तो उस वक्त सेल के दोनों सिरों के बीच में विभवांतर है वह विद्युत वाहक बल से कम होता है। ठीक है बच्चा लोगों, गुड। और जब सेल को चार्ज किया जाता है, अर्थात अब सेल को अपन परिपथ में हटा के सेल को चार्ज कर रहे हैं, तो क्या होता है कि जो करंट होती है उसका सोर्स दूसरा होता है। तो जब अब सेल से धारा ली नहीं जा रही है, सेल को धारा दी जा रही है, तो इसका मतलब करंट की डायरेक्शन बदल गई है। तो सीधे से अपन बोल सकते हैं कि जो कंडीशन अपने पास थी V बराबर E माइनस I R, अब आई का जो दिशा बदल गई है तो जो आई है वह माइनस आई बन गया, तो माइनस माइनस प्लस हो गए, तो अब V बराबर E plus I R हो जाएगा। जब सेल को चार्ज किया जाता है, अन्य स्रोत से धारा ली जाती है, तब धारा की दिशा बदल जाती है और प्लस प्लेट से माइनस प्लेट की तरफ डायरेक्शन होती है तब धारा की, और तब V का मान है वह कैपिटल कैपिटल ई या ई एम एफ से बड़ा हो जाता है, तब V बराबर E plus I R बन जाता है। ओके, जब चार्जिंग कंडीशन में। अब अपन बात करते हैं किसी भी सर्किट के क्लोज की, मतलब जब क्लोज सर्किट ऐसा जो सेल है वह किसी भी परिपथ में यूज हो रहा है, तो देखिए सिंपल सा सर्किट बनाया है मैंने, आप गौर से देखिए, कैपिटल आर लगाया हुआ है, एक सेल लगाया हुआ है और उस सेल का आंतरिक प्रतिरोध दिखाया हुआ है। अब ये देखिए आंतरिक प्रतिरोध और ये बैटरी दोनों एक साथ ही दिखाती है, इसलिए मैंने इसको चौकोर खाने में बंद कर रखा है कि ये सेल का ही डिज़ाइन है कि बैटरी प्लस इंटरनल रेजिस्टेंस। तो इस पूरे परिपथ में आपको कुछ फिगर्स हैं जो ध्यान रखनी है। सेल द्वारा दी गई धारा, मतलब इस परिपथ में बहने वाली धारा का मान क्या होगा, तो कुल विभव बटे कुल प्रतिरोध या विभवांतर बटे प्रतिरोध। तो कुल प्रतिरोध कितना है, कैपिटल आर और स्मॉल are दोनों सीरीज में है, तो कुल प्रतिरोध हो जाएगा आर प्लस स्मॉल are, तो धारा कितनी हो जाएगी ई बटे आर प्लस आर. ओके, और विभवांतर कितना होगा आर के ऊपर, विभवांतर at potential difference at R, तो विभवांतर एट कैपिटल आर बराबर I R, I capital R, जाहिर सी बात है इसमें धारा आई बहेगी तो ये प्लस माइनस हो जाएगा तो ये I R ही बनेगा। ठीक है, अब सेल के भीतर पोटेंशियल ड्रॉप, सेल के भीतर पोटेंशियल ड्रॉप कितना होगा, तो सेल के भीतर पोटेंशियल ड्रॉप सेल का आंतरिक प्रतिरोध गुणा बहने वाली धारा, तो आई इंटू स्मॉल are, और सेल का आंतरिक प्रतिरोध, सेल का आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are है तो वो कैसे ज्ञात करेंगे, सेल का आंतरिक प्रतिरोध अपन ज्ञात करेंगे V बराबर E माइनस I R.
अपन को पता देखिए V बराबर E minus I I R, तो आर बराबर क्या हो जाएगा E माइनस we बटे स्मॉल आई, और E माइनस we बटे आई हो गया। आई का मान क्या है, आई का मान देखिए यहाँ से देखेंगे तो कैपिटल वी बटे कैपिटल आर, तो मान रख देंगे तो स्मॉल are बराबर ई माइनस we बटे we into capital R. ये सेल का आंतरिक प्रतिरोध, तो सेल का आंतरिक प्रतिरोध है वह विद्युत वाहक बल, विभवांतर और कैपिटल आर अप्लाइड किया गया जो फोर्स है, रेजिस्टेंस है, लोड है, उस पर डिपेंड करता है। अब बाह्य स्रोत पर शक्ति अर्थात सेल के द्वारा दी जाने वाली धारा के कारण से बाह्य स्रोत पर कितनी शक्ति है या सेल के द्वारा लोड को कितनी शक्ति दी गई है, तो P बराबर आई वी होता है, तो V capital है यहाँ पर विभवांतर वाला, तो V बराबर आई वी है तो आई स्क्वायर कैपिटल आर हो गया। P बराबर आई स्क्वायर कैपिटल आर है तो आर का ऊपर नीचे गुणा कर देंगे तो यहाँ P बराबर we square upon are हो जाएगा। अब देखिए we square upon are हो गया तो इसको अपन लिख सकते हैं I बराबर E upon R plus R, तो capital E divided by R plus small R का स्क्वायर इंटू आर, ये हो गई है शक्ति से, सेल के द्वारा लोड को दी जाने वाली। अब अधिकतम शक्ति कितनी, को, कोई भी सेल है, कोई भी बैटरी है, वो लोड को अधिकतम कितनी शक्ति दे सकता है, तो इसके लिए D P upon D R बराबर जीरो कर देंगे। इसका डिफरेंशियल कर दीजिए, डिफरेंशियल करने के बाद जो वैल्यू आई उसको अपन ज्ञात कर सकते हैं। तो देखिए अधिकतम शक्ति की शर्त यह है जब स्मॉल are बराबर कैपिटल आर है, स्मॉल are बराबर कैपिटल आर है, इसका मतलब पी बराबर इस इक्वेशन में देखिए, इस इक्वेशन में पी बराबर E upon R plus R, मतलब capital R plus capital R, तो E upon divided by two R का होल स्क्वायर इंटू आर, तो टू are का होल स्क्वायर डिवाइडेड में है तो फोर are square हो गया, तो E upon four R square into R, तो आर से आर कैंसिल, तो E square upon four R, तो अपने पास में हो गई है E square upon four R. अर्थात किसी भी सेल के द्वारा दी जाने वाली अधिकतम शक्ति किसी लोड को है तो उसका मान होता है E square upon four R. ठीक है, अब आप देखेंगे कि जब आर बराबर आर है और अधिकतम शक्ति कब होती है, किसी भी सेल या किसी भी बैटरी द्वारा, किसी भी स्रोत द्वारा लोड को दी जाने वाली अधिकतम शक्ति कब होती है, जब उस सेल का या स्रोत का आंतरिक प्रतिरोध लोड प्रतिरोध के बराबर हो जाए, तो यह अधिकतम शक्ति संचरण प्रमेय कहलाती है। तो अधिकतम शक्ति कब संचरित होगी, किसी भी स्रोत के द्वारा लोड को जब स्रोत का आंतरिक प्रतिरोध लोड प्रतिरोध के बराबर हो जाए, स्मॉल are बराबर कैपिटल आर हो जाए, तब अधिकतम शक्ति संचरित होती है। और इसे अपन अधिकतम शक्ति संचरण प्रमेय या मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम कहते हैं। अब किसी भी स्रोत के द्वारा किसी भी लोड को कितनी शक्ति अधिकतम दी जा सकती है, अधिकतम शक्ति तो अपने बता दी, दी जाने वाली अधिकतम शक्ति P बराबर E square upon four R है, लेकिन ये कितनी है, कितनी शक्ति है? तो आप देखिए लोड की शक्ति कितनी है, लोड की शक्ति है अपने पास में E upon capital R plus small R का होल स्क्वायर इंटू आर। तो इसके लिए अपन देखते हैं कि ये दोनों रेजिस्टेंस अगर बराबर हो जाते हैं तो इसका मान कितना हो गया, इसका मान हो गया टू आर और विभव कितना है ई। तो यह जब ई है तो आप यहाँ से इसको सीधा सीधा लिख सकते हैं पी बराबर E square divided by two R, ठीक है, डिवाइडेड बाय टू आर। और तो किसी भी लोड की किसी भी सोर्स की जो शक्ति है वो यहाँ पर E square upon two R और दी जाने वाली शक्ति है E square upon four R, मतलब लोड जो स्रोत है उसकी शक्ति का जस्ट आधा। तो अपन कह सकते हैं कि कोई भी स्रोत के द्वारा किसी भी लोड को अधिकतम जो शक्ति दी जा सकती है वह केवल फिफ्टी परसेंट होती है। अर्थात कोई भी स्रोत है अपनी आधी शक्ति लोड को दे सकता है और यह अधिकतम शक्ति संचरण प्रमेय भी है। ओके, तो आज के लिए इतना काफ़ी। अभी अपना यूनिट ख़त्म होता है, अभी कल से अपन नया यूनिट चालू करेंगे। Thank you.